दोस्तों डंकी के ट्रेलर का पहला रिव्यू आ गया है और करण जोहर ने डंकी का ट्रेलर देखके बहुत कुछ बोल दिया है वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप शारु खान के फ्रेंड हो तो लाजमी सब्सक्राइब करो ताके आपको डंकी की अपडेट मिलती रहे करण जोहर कहते हैं आज से पहले इतना इमोशनल और दिल को रुलाने वाला ट्रेलर मैंने नहीं देखा था टापसी पन्नो की शानदार एक्टिंग और शारु खान का बहुत ही क्यूट लुक देखने को मिलता है वही इस बार जो राजकुमार हिरानी स्टोरी लेकर आ रहे है वो हर एक परदेशी को रुलाएगी जो के किसी वज़य से अपने देश भारत में नहीं आ सकते इस बार राजकुमार हिरानी ने कमाल कर दिया और ट्रेलर ही इतना बवाल है तो सोचो मूवी कितनी शानदार होगी इस बार शारु खान सारे रिकॉर्ड तोड़ देंगे और एक नया एहत्यास डंकी लिखने आएगी करण जोहर कहते हैं तंकी का ट्रेलर बहुत ही इमोशनल है और इसमें जो कुछ दिखाया गया है वो हर एक सीन काफी ज्यादा दिल को चुपता है इस बार शारुक और राजकुमार हिरानी एक ऐसी कहानी पर काम कर रहे हैं जो आपने कभी नहीं देखी होगी और जो सिंप्लिसिटी और साधगी से ट्रेलर को काता है वो भी एक बहुत बड़ी कला है वहीं सोनो निगम का बैकग्राउंड, म्यूजिक और चार दोस्तों की इमोशनल कहानी लंडन का सफर और इंडिया से बाहर जाने का सपना ये सब कुछ आपको ट्रेलर में समझाया गया है और जब डंकी का ट्रेलर इंटरनेट पर आएगा, तो पूरी बॉलिवर्ड इंडस्टी को एक बार फिर से राजकुमार हिरानी जटका देंगे और इस बार यह जटका बहुत ही खतरनाक होने वाला है डंकी चार ऐसे दोस्तों की कहानी है जो के भारत को चोड़ कर विदेश जाना चाते हैं और वहाँ पर जाने के लिए वो एक ऐसा रास्ता अपनाते हैं जो के मुसीबतों से भरा पड़ा होता है और फिर लंडन पहुचने के बाद भी वो मुसीबतें खतम नहीं होती बलके बढ़ जाती है फिर जो होता है वो आपकी रूह को भी हिला देगा और वो चारों दोस्त दुबारा भारत वापस आना चाते हैं लेकिन आ नहीं पाते फिर रेगिस्तान के रास्ते से इंडिया बॉर्डर में एंटर करने की कोशिश करते हैं तो उसे टेरोरेस्ट एटेक का सामना करना पड़ता है मतलब कि राजू हिरानी ने जो स्टोरी क्रियेट की है वो आपको काफी जादा पसंद आएगी और इस बार डंकी इंडिया की नंबर वन मुवी बन सकती है क्योंकि इसमें रॉमेंस और एक्शन तो उसी के साथ कॉमेडी भी भर-भर के दिखाई गई है और इस बार लग रहा है कि डंकी बॉक्स औफिस के सारे रिकॉर्ड तोड़ देगी दोस्तों सोनो निगम की आवाज में Drop 3 काफी कमाल का आया है और इस नए गाने को हर कोई पसंद भी कर रहा है आपको क्या लगता है डंकी कितनी बड़ी कलेक्शन कर सकती है कमेंट में लाजनी बताना अगर आप शारू खान के सचे फ्रेंड हो तो हमें भी सपोर्ट करो और हमारे 30,000 सब्सक्राइबर पूरे करवा दो और हम आपके लिए ऐसे ही शारू खान की डंकी मूवी की सारी अपडेट लाते रहेंगे धन्यवाद